बस इस मिक्सचर से अपने दांतों को ब्रश कर लीजिए और आपके भी दांतों का जो सारा पीलापन है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और आपके भी दांत सफ़ेद हो जाएंगे। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल HelloFriendTV में। आज हम आपको बताएंगे कि आप घर में ही कैसे अपने दांतों को सफ़ेद कर सकते हैं। जो दांतों पे पीलापन आ गया है आपके, उस पीलेपन को हटा सकते हैं और घर में ही इस मिश्रण से अपने दांतों को सफ़ेद कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके दांत पीले क्यों हो जाते हैं, उन पे जो सफ़ेद चमक होती है वो क्यों चली जाती है। जो इसका मेन कारण है वो ये है कि आप रेगुलरली अगर आप ब्रश नहीं करते हैं, फ्लॉसिंग नहीं करते हैं, दिन में दो बार आपको ब्रश करनी चाहिए, अगर आप वो नहीं करते हैं तो आपकी दांत पीले हो जाते हैं। जो और भी वजह है दांत पीले होने के, वो ये है कि आप ज़्यादा red wine, beer, black tea, coffee या कोका कोला जैसी चीज़ें आप ज़्यादा सेवन करते हैं, उस वजह से भी आपके दांत पीले हो जाते हैं। और इस पीलेपन को हम बोलते हैं प्लाक। जब हमारे दांतों की जो सफ़ेद चमक चली जाती है और पीलापन आ जाता है, उसको हम प्लाक बोलते हैं। और अगर आप स्मोकिंग भी करते हैं तो वो भी एक बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से हमारे दांत पीले हो जाते हैं। तो आज मैं आपको एक बहुत ही घरेलू रेमेडी बनाऊंगा जिसकी वजह से आप अपने दांतों को बिल्कुल सफ़ेद कर सकते हैं। जो आपके दांतों पे प्लाक जम गया है उसको आप हटा सकते हैं और सारे पीलेपन को हटा के अपने दांतों की दोबारा चमक पा सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस मिक्सचर को बनाने के लिए आपको चार चीज़ों की ज़रूरत है: baking soda, salt, water और टूथपेस्ट। आप ये कहीं से भी खरीद सकते हैं, baking soda आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप एक चम्मच baking soda लीजिए, उसके अंदर ऑलमोस्ट दो चम्मच आप टूथपेस्ट मिलाइए। आप कोई भी टूथपेस्ट ले सकते हैं, लेकिन आप अगर हर्बल टूथपेस्ट लेंगे जैसे कि पतंजलि, तो आपको इसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। उसके अंदर आप एक चुटकी नमक डाल दीजिए और उसके अंदर आप थोड़ा सा पानी मिला दीजिए। इन चारों चीज़ों को आप अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। और फिर इस मिक्सचर से अपने दांतों पे आप ब्रश कर लीजिए और आपको पहली बार से ही अपने दांतों में सफ़ेद चमक दिखनी शुरू हो जाएगी और आपके जो दांतों का पीलापन है वो पहली बार में ही आपको कम दिखना शुरू हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ आपको किन बातों का ध्यान रखना है जब ये आप होम रेमेडी करें अपनी teeth whitening के लिए। सबसे पहली बात, जब भी आप इस पेस्ट से अपने दांतों पे ब्रश करते हैं तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दो मिनट से ज़्यादा ब्रश ना करें और हार्श स्क्रबिंग भी अवॉइड करें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा हार्श स्क्रबिंग करेंगे तो आपके दांतों को नुकसान पहुंचा सकता है, आपके दांतों को डैमेज कर सकता है, जो आपकी गम्स होती हैं और आपके जो एनामल है उसको भी नुकसान पहुंचा सकता है।
दूसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है कि आप हफ्ते में इसे एक से दो बार ही करें, उससे ज़्यादा बार ना करें, क्योंकि अगर आप इसको ज़्यादा बार रेगुलरली करना शुरू कर देंगे, रोज़ाना इसको शुरू कर देंगे, तो आपका जो टूथ एनेमल होता है वो उसको नुकसान हो सकता है, वो काफ़ी इरोज हो सकता है और आपको दांतों में टूथ सेंसिटिविटी की इशू भी आ सकते हैं। तीसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप इस पेस्ट को बनाते हैं तो आपको ये कोशिश करनी है कि इस पेस्ट को हमेशा स्मूथ बनाएं, काफ़ी अच्छी तरह इसको मिक्स करें ताकि ये प्रॉपर स्मूथ बन जाए और आपके जो टूथ एनेमल है उसको डैमेज ना कर पाए। अगली जो आपको बात ध्यान रखनी है कि अगर आपके teeth ज़्यादा सेंसिटिव हैं या आपके लूज teeth हैं या आपके जो गम्स हैं उसमें ऑलरेडी ब्लीडिंग है, तो ये उपाय करने से पहले अपने डेंटिस्ट को ज़रूर कंसल्ट करें, क्योंकि आपको इस उपाय के नुकसान हो सकते हैं अगर आपको इनमें से कोई भी इशू ऑलरेडी है। और जो सबसे ज़रूरी बात है कि जो मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूं कि हमें कुछ अच्छे हैबिट डेवलप करने बहुत ज़रूरी हैं। हमेशा घर का खाना खाएं, बाहर का खाना बहुत कम कर दें और आपको ब्रश दिन में दो बार ज़रूर करना है, एक सुबह उठने के बाद और एक रात को सोने से पहले। ये अपनी आप हैबिट बना लें, लाइफस्टाइल में अपनी एक अच्छी हैबिट बनाना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको एक होम रेमेडी बताई जिससे आप अपने दांत सफ़ेद बना सकते हैं, दांतों में जो खोई हुई चमक है वो दोबारा ला सकते हैं और दांतों के ऊपर जो पीलापन है उसको हटा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट सेक्शन में जाके आप पूछ सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों और अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी पता चले कि घर में ही वो कैसे अपने दांतों में खोई हुई चमक दोबारा ला सकते हैं। और हमारे चैनल HelloFriendTV को सब्सक्राइब कर दीजिए।